Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, उत्तराखंड आधुनिक इतिहास से एक महत्वपूर्ण टॉपिक आपके लिए लाया हूं दोस्तों। इसमें हम जानेंगे स्वामी विवेकानंद जी ने जो कुमाऊं यात्रा की थी, स्पेशली उन्होंने अल्मोड़ा की यात्रा की थी। तीन बार उन्होंने ये यात्रा की और इन यात्राओं से जुड़े हुए महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी तथ्यों को हम इस टॉपिक में डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, लास्ट टॉपिक मैंने आपको दिया था गांधी जी की कुमाऊं यात्रा, बहुत से इंटरेस्टिंग फैक्ट हमने उसमें देखे। वैसे ही आज कुछ नए फैक्ट और कुछ महत्वपूर्ण तथ्य आप जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। और शुरू करने से पहले देखिए, मैं कभी बोलता नहीं हूँ अमूमन, लेकिन आज मैं आपको बोल रहा हूँ, वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना और शेयर करना ना भूलें, ताकि आपकी ही तरह किसी ज़रूरतमंद तक ये वीडियो पहुँच पाए। दोस्तों, चैनल जो शुरू किया था उद्देश्य यही था कि दूरस्थ स्थानों में रहने वाले जो छात्र हैं वो निःशुल्क इन सभी टॉपिक्स का लाभ उठा पाएँ, और ये कोशिश हमारी सफल भी हो रही है, साकार हो रही है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं स्वामी जी ने जो यात्रा की कुमाऊं की, क्या इम्पैक्ट पड़ा था, क्या-क्या चीज़ें हुई थी, सभी महत्वपूर्ण तथ्यों का संकलन देखते हैं यहाँ पे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले फ्लैशबैक में जाना पड़ेगा हमें। स्वामी जी लेट आते हैं, उससे पहले थोड़ा एक दो बातें डिस्कस करनी आवश्यक है, ताकि आप इस कोर्स को अच्छे से या इस टॉपिक को अच्छे से समझ पाएंगे। तो सबसे पहले देखिए, हम आर्य समाज की बात करेंगे, क्योंकि आर्य समाज की पृष्ठभूमि से ही निकलते हैं स्वामी विवेकानंद जी, उसी के अनुयायी थे। ठीक है, तो आर्य समाज की स्थापना होती है बम्बई में 10 अप्रैल 1875 को। अब ये किसने की ये तो मैं बोलूँगा नहीं, क्योंकि हम बचपन से जीके की बुक्स में पढ़ते आ रहे हैं कि आर्य समाज की स्थापना कब हुई। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा किसने इसकी स्थापना की थी दोस्तों। ठीक है, अब आर्य समाज की स्थापना की ज़रूरत क्यों पड़ी, इसके रीज़न थे दोस्तों, इन रीजन्स को आप समझिए। देखिए, भारत की उसमें जो गरीब जनता थी या भारत की जो जनता में वंचित वर्ग था, देखिए यहाँ पे मैं स्पेशल वर्ड का यूज़ नहीं कर रहा हूँ, आपको समझना है मैं किस जाति वर्ग के बारे में बात कर रहा हूँ। ठीक है, तो उन लोगों के पास क्या थी, उसमें काफ़ी भुखमरी वाली स्थिति थी, रोजगार नहीं था, गरीबी थी। तो इसका फ़ायदा कौन उठा रहा था? इसका फ़ायदा उस समय देश के विभिन्न भागों में जो ईसाई पादरी घूम रहे थे, वो ईसाई धर्म का प्रचार कर रहे थे, लोगों को थोड़ा बहुत रोटी कपड़ा वगैरह देकर वो ईसाई धर्म में चेंज कर देते थे। ठीक है, अब जो उच्च वर्ग थे, शिक्षित वर्ग थे हिंदू धर्म वाले, उनके पास तो अच्छा खासा सभी चीज़ें थी, तो वो लोग तो इनके प्रभाव में नहीं आते थे ईसाई धर्म वालों के। लेकिन जिस बेचारे के पास रोटी नहीं है, खाने को नहीं है, एक डायलॉग बोलते हैं ना, मरता क्या नहीं करता, करना पड़ता है पेट के लिए। क्या भूखे पेट भजन हो सकता है? नहीं हो सकता। तो यही बात थी उसमें जो निसहाय गरीब लोग थे, वंचित वर्ग के लोग थे समाज में, वो ईसाई धर्म की तरफ तेज़ी से जा रहे थे। तो इसको देखते हुए आर्य समाज की स्थापना हुई बम्बई में। लेकिन उससे पहले ही नैनीताल में एक सभा स्थापित हो गई थी इस कार्य के लिए, क्योंकि उत्तराखंड क्षेत्रों में भी पादरियों का आगमन हो चुका था। बहुत से ईसाई पादरी यहाँ पे आ रहे थे। उत्तराखंड की जो गरीब जनता थी उनको वो निशाना बना रहे थे और ईसाई धर्म में उनको चेंज कर रहे थे। ठीक है, तो नैनीताल में स्थापित होती है सत्य धर्म प्रकाशनी सभा। 1874 में ही इसकी स्थापना हो जाती है, 1874 में। लेकिन बाद में जैसे ही नेक्स्ट ईयर आर्य समाज की स्थापना होती है तो वो 1875 में सत्य धर्म प्रकाशनी सभा का विलय आर्य समाज में हो जाता है, ठीक है। तो ये जानना जरूरी है। अब आप समझ पाएंगे ना आर्य समाज क्या था, क्यों इसकी स्थापना करने की आवश्यकता पड़ी थी, ठीक है। और इसी के फॉलोअर थे, इसी के अनुयायी थे स्वामी विवेकानंद जी भी। अब बात करते हैं सीधे विवेकानंद जी पे आते हैं, ठीक है। तो देखिए स्वामी विवेकानंद जी को अल्मोड़ा बहुत पसंद था दोस्तों, ठीक है। देखिए अल्मोड़ा और उसके निकटवर्ती के जितने भी एरियाज थे वहाँ पर उन्होंने रामकृष्ण मिशन की शाखाओं की स्थापना की थी, ठीक है। क्योंकि देखिए रामकृष्ण मिशन में क्या होता था, बहुत से विद्वान महात्मा व संत अल्मोड़ा आते जाते रहते थे और अपने उपदेशों से उस समय कुमाऊं की जनता को आध्यात्मिक और बौद्धिक जो शिक्षा थी उससे क्या करते थे, लाभान्वित करते थे, ठीक है, और जागृत भी करते थे। अब बहुत ही सी देखिए अल्मोड़ा के बारे में सुना महात्माओं से भी, तो कहीं ना कहीं स्वामी जी के मन में भी इच्छा जागृत हुई। तो 1888 में क्या हुआ दोस्तों, उन्होंने अल्मोड़ा के निकट ही समाधि लेने की इच्छा से उनके एक गुरु भाई थे यहाँ पे श्री बद्री शाह, ठीक है, श्री बद्री शाह, तो उनसे पत्र व्यवहार किया, ठीक है। और जैसे ही पत्र व्यवहार किया दोस्तों 1888 यानी कि दो साल बाद स्वामी विवेकानंद पहली बार अगस्त 1890 में अल्मोड़ा पहुंच गए, ठीक है। कब कब पहुंचे तो अब ये तिथि बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है, किस वर्ष अल्मोड़ा पहली बार स्वामी विवेकानंद जी आए थे, तो ये 1890 का वर्ष था दोस्तों। इनके साथ देखिए इनके दो शिष्य थे, एक थे शारदानंद जी और दूसरे थे बैकुंठानंद जी, ठीक है। तो शारदानंद जी और बैकुंठानंद जी की मैं बात करूं तो ये पहले से ही अल्मोड़ा में रहते थे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और लेकिन अगर मैं स्वामी जी की बात करूं तो काठगोदाम, देखिए सबसे पहले तो काठगोदाम पहुंचे होंगे स्वामी जी ना, तो काठगोदाम से नैनीताल होते हुए अल्मोड़ा जो उनके साथ आए दोस्तों वो व्यक्ति थे स्वामी अखंडानंद, ठीक है। तो अखंडानंद के साथ अल्मोड़ा आए वो, और जब नैनीताल से अल्मोड़ा की तरफ आ रहे थे दोस्तों, बीच में एक प्लेस पड़ता है काकड़ी घाट, ठीक है। कौन सा प्लेस पड़ता है? काकड़ी घाट, कोसी नदी के तट पर स्थित है काकड़ी घाट। तो यहाँ पर एक पीपल वृक्ष के नीचे स्वामी विवेकानंद जी ने तप किया और इस वृक्ष के नीचे ही उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, ठीक है। जैसे आपने पढ़ा होगा ना बौद्ध धर्म में गौतम बुद्ध को भी ज्ञान प्राप्ति हुई थी पीपल के पेड़ के वृक्ष के नीचे, ठीक है, बोध गया में। वैसे ही काकड़ी घाट में इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है दोस्तों। और जैसे ही ये स्थान पर बहुत देर तक तप करते हैं और बहुत समय तक, उसके बाद इनके मुंह से कुछ शब्द निकलते हैं उस समय, ठीक है, कि जैसे ये बोलते हैं, आह गंगाधर, मैं अपने जीवन के अभी तक के महानतम क्षणों में गुजरा हूँ। मैंने जीवात्मा एवं परमात्मा के ऐक्य का अनुभव किया है। मैंने अत्यंत तुच्छ अणु में विराट विश्व का दर्शन किया है। यानी कि वो सिंपली बोलते हैं कि ज्ञान की प्राप्ति हो रही है इस धरा पर बैठकर, इस देवभूमि पर बैठकर, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण पॉइंट है कि स्वामी जी को उत्तराखंड के किस प्लेस पे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी पहली बार में, तो ये काकड़ी घाट में हुई थी। आज भी यहाँ पे बहुत अच्छा एक मंदिर है, ठीक है, बिल्कुल तट पर ही है ये कोसी के। और जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, इनके दो शिष्य कौन कौन थे, शारदानंद, बैकुंठानंद, जो पहले से ही अल्मोड़ा में थे, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, ये पहली बार यात्रा की बात हो गई, इसके बाद स्वामी जी लौट गए। लेकिन दूसरी बार जब ये यात्रा में आए अल्मोड़ा की, ठीक है, कुमाऊं का मतलब यहाँ पे अल्मोड़ा से, क्योंकि वो अल्मोड़ा में ही आते थे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो सात साल बाद दूसरी बार अल्मोड़ा पहुँचे स्वामी विवेकानंद। लेकिन एक बहुत बड़ा चेंज यहाँ पे हो चुका था। कौन सा चेंज? जी हाँ, बिल्कुल सही आपके दिमाग में आया। अठारह सौ तिरानवे का शिकागो का विश्व धर्म सम्मेलन संपन्न हो चुका था स्वामी जी के दूसरी बार अल्मोड़ा आने से पहले। तो स्वामी जी पूरे भारत में प्रसिद्ध हो गए थे। पहली बार में उतने लोग नहीं जानते थे उन्हें, लेकिन दूसरी बार जब ये कुमाऊं प्रदेश में आए तो पूरा विशाल जनसमूह आ गया। नैनीताल, काठगोदाम, अल्मोड़ा में इनका इतना भव्य स्वागत हुआ कि स्वामी जी भी अचंभित हो गए। और इसका मेनली इम्पैक्ट क्या था, ये कारण था, रीज़न था दोस्तों, जो प्रभाव था वो अठारह सौ तिरानवे में जो इन्होंने शिकागो में भाषण दिया था दोस्तों। बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो आपने, आपको पता है वहाँ पे इन्होंने हिंदी भाषा में आ, हमारे जो सनातन धर्म है उसकी व्याख्या की थी। प्यारे अमेरिका के भाई बहनों जैसे इन्होंने बोला था, पूरा हॉल वहाँ गूंज गया था तालियों से, ठीक है। तो ये चीज़ थी। तो आपको याद रखना है, की पॉइंट तो यही बनते हैं, क्योंकि यूके ट्रिपल एस के फैक्ट बेस्ड फैक्ट बेस्ड जो क्वेश्चन होते हैं सिंपली आएगा कि पहली बार स्वामी जी अल्मोड़ा कब पहुँचे अठारह सौ नब्बे, दूसरी बार कब पहुँचे अठारह सौ सत्तानवे, कहाँ पे उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई काकड़ी घाट, ठीक है। अब दूसरी बार जब वो आते हैं दोस्तों तो बहुत फेमस पर्सनैलिटी बन चुके थे शिकागो धर्म सम्मेलन के बाद। तो दूसरी बार भी उन्होंने थोड़ा बहुत देखिए यहाँ पे कठिन साधना की, उग्र साधना की, कसार देवी जो मंदिर है अल्मोड़ा के, यहाँ पे प्राचीन गुफा में भी उन्होंने ध्यान लगाया दोस्तों। लेकिन सेकंड टाइम जब वो यात्रा में आए दोस्तों, तो दूसरी यात्रा में उनके साथ उनके एक अंग्रेज शिष्य थे जिनका नाम था जे जे गुडविन, ठीक है, आपको नाम याद रखने होंगे, महत्वपूर्ण है। और इसके साथ साथ एक अंग्रेज दंपति भी इनका बहुत बड़ा फॉलोअर बन गया था, बहुत डीपेस्ट बोल सकते हैं फॉलोअर था, सेवियर दंपति, ठीक है। सेवियर दंपति यानी कि इसमें कैप्टन सेवियर था और उनकी वाइफ थी श्रीमती सेवियर, ठीक है। तो ये लोग भी इनके साथ आए थे। और यहाँ पर जो स्वामी जी का पर्पस था दूसरी कुमाऊं यात्रा का, वो था कुमाऊं क्षेत्र में अल्मोड़ा हो या कुमाऊं का कोई भी स्पेशल एरिया हो, वहाँ पर मैं एक अद्वैत आश्रम की स्थापना कर सकूँ, ठीक है। तो इस पर्पस से आए थे ये लोग।
इसके बाद देखिए दोस्तों, स्वामी जी की तीसरी यात्रा होती है अल्मोड़ा की, और ये वर्ष है अठारह सौ अट्ठानबे में, ठीक है। तो अठारह सौ अट्ठानबे की जो यात्रा हुई, इसकी, इस यात्रा में इनके साथ इंग्लैंड की उसमें मिस मार्गरेट नोबेल भी थी, ठीक है, जिसको हम भगिनी निवेदिता के नाम से जानते हैं। आज भी इनके नाम से बंगला वगैरह है अल्मोड़ा में, ठीक है। तो क्वेश्चन बन सकता है स्वामी जी की तीसरी यात्रा कब हुई थी? 1898 में। इनके साथ जो भगिनी निवेदिता आई थी उनका मूल नाम क्या था? तो उनका मूल नाम था मार्गरेट नोबेल, ठीक है। वो किस देश से संबंध रखती थी? तो वो मूल रूप से इंग्लैंड की थी। और इसके साथ साथ अन्य शिष्य भी आए थे उस समय स्वामी विवेकानंद जी के साथ, जिनमें अमेरिका की एक मिसेज ओलीबुल थी, ठीक है। इसके साथ साथ कलकत्ता का जो उसमें कौंसलर काउंसिल जनरल जनरल जो था उसकी पत्नी थी श्रीमती पेंटरसन, और इसके साथ साथ अन्य बहुत से शिष्य यहाँ पे स्वामी जी के साथ आए थे। अब यहीं पर क्या होता है, अठारह सौ अट्ठानबे में पहली बार माता बसंत यानी कि एनी बेसेंट से स्वामी विवेकानंद जी की मुलाकात होती है, ठीक है गाइज। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। पहली बार स्वामी विवेकानंद जी की मुलाकात एनी बेसेंट से कब हुई थी या अल्मोड़ा में कब हुई थी, क्वेश्चन बनेगा तो 1898। और यहीं पर एक महत्वपूर्ण पॉइंट है जो कि क्वेश्चन बहुत बार बना है, बन सकता है आने वाले एग्जाम में भी। प्रबुद्ध नामक भारत, प्रबुद्ध भारत नामक जो पत्रिका थी जो कि पूर्व में मद्रास से छपती थी, कहाँ से छपती थी? मद्रास से। स्वामी जी ने फिर निश्चित किया या निश्चय किया कि अब इस पत्रिका प्रबुद्ध भारत का प्रकाशन मैं अल्मोड़ा से ही करूँगा, ठीक है। तो अठारह सौ अट्ठानबे में इसका प्रकाशन अल्मोड़ा से होना शुरू हो गया। अठारह सौ निन्यानवे के बाद लेकिन ये जो प्रबुद्ध भारत पत्रिका थी ये फिर मायावती आश्रम लोहाघाट से प्रकाशित होने लगी, ठीक है। तो आपको याद रखना है, क्वेश्चन बनता है कि स्वामी जी ने किस पत्रिका का प्रकाशन शुरू करवाया था अल्मोड़ा से, ठीक है। तो ये प्रबुद्ध भारत थी और फिर मायावती आश्रम से ये छपने लगी। अब प्रबुद्ध भारत पत्रिका की मैं बात करूँ दोस्तों, इसके व्यवस्थापक बनाए गए थे मिस्टर सेवियर, जो कि मैं अभी आपको बता रहा हूँ ना, मिस्टर सेवियर जो कि स्वामी विवेकानंद जी की दूसरी यात्रा में उनके साथ आए थे, कैप्टन सेवियर, और उनकी पत्नी थी श्रीमती सेवियर। तो वही कैप्टन सेवियर को यहाँ पर व्यवस्थापक बनाया गया प्रबुद्ध भारत पत्रिका का। लेकिन संपादक की मैं बात करूँ तो इस पत्रिका के संपादक बनाए गए थे स्वामी स्वरूपानंद, ठीक है। ये पॉइंट महत्वपूर्ण है। और देखिए जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, दूसरी यात्रा का पर्पस था, पर्पस था स्वामी विवेकानंद जी की कि मैं कुमाऊं क्षेत्र में एक अद्वैत आश्रम की स्थापना करूं। तो मिस्टर सेवियर और स्वामी स्वरूपानंद के प्रयासों से ही मायावती आश्रम लोहाघाट में स्थापना होती है दोस्तों। किसकी? हमारा जो मायावती आश्रम है, अद्वैत आश्रम भी बोलते हैं इसको, ठीक है। तो ये आश्रम स्थापित होता है और यहीं पर 1901 में रामकृष्ण शांति मठ की भी स्थापना की जाती है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण की पॉइंट है, इनको अच्छे से आपने याद रखना है दोस्तों, ठीक है। अब बात करते हैं, देखिए अब स्वामी जी, देखिए 1902 में तो स्वामी जी का निधन हो गया था, पंचतत्वों में विलीन हो गए थे, ठीक है, बेलूर मठ में।
लेकिन स्वामी जी की जो अल्मोड़ा में कार्य किए गए या स्वामी जी की जो यादें थी या जो उनके फॉलोअर थे, अनुयायी थे, उन्होंने उनमें से एक थे स्वामी तुरीयानंद जी, ठीक है। तो अल्मोड़ा के पश्चिम में निकट ही स्वामी तुरीयानंद जी ने 1916 में एक आश्रम की स्थापना की, जिसको बाद में रामकृष्ण कुटीर कहा गया है। तो ये भी महत्वपूर्ण है। उत्तराखंड में रामकृष्ण कुटीर कहाँ पे स्थित है? अल्मोड़ा में है। कब स्थापित हुई? 1916 में। किसने किया? स्वामी तुरीयानंद, ठीक है। अब बात करते हैं स्वामी जी की जो तीन यात्राएं रही, इसका उत्तराखंड की जनता पर क्या प्रभाव पड़ा, ये महत्वपूर्ण पॉइंट हो जाता है। ये मेंस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी महत्वपूर्ण हो जाता है। अगर आप पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे समझने वाली बात होती है। तो स्वामी जी का शिकागो धर्म सम्मेलन हुआ था अठारह सौ तिरानवे में। पहली बार जब ये आए कुमाऊं या अल्मोड़ा की यात्रा पे, तो जो भी जानने वाले लोग थे वहीं तक ये सीमित रहे, लेकिन दूसरी बार में बहुत से लोगों ने इनको जाना। लेकिन सिंपली दोस्तों उसमें भी समाज का एक हिस्सा इनसे दूर रह गया, ठीक है। जो कि मैं आपके बात करता हूँ वंचित वर्ग, आर्य समाज के लोग जिनकी हेल्प कर रहे थे, ठीक है, जिनको हमारे जो मिशनरीज लोग थे वो बदल रहे थे ईसाई धर्म में, तो उन लोगों पर व्यापक प्रभाव नहीं पड़ पाया स्वामी जी का, ठीक है। स्वामी जी का प्रभाव केवल जो समाज के या अल्मोड़ा के या कुमाऊं क्षेत्र के उसमें शिक्षित वर्ग थे उन तक ही रहा दोस्तों, ठीक है। अन्य वर्गों तक उतनी चेतना नहीं फैल पाई थी उसमें आर्य समाज की या स्वामी जी का जो दर्शन था या स्वामी जी के जो विचार थे, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण पॉइंट है, आपको ध्यान रखना है। शिकागो सम्मेलन आपको याद रखना है कब हुआ था? अठारह सौ तिरानवे में। शिकागो कहाँ पे है? ये यूएसए में है दोस्तों, अमेरिका में, ठीक है। तो ये थी दोस्तों स्वामी विवेकानंद जी की पूरी कुमाऊं यात्रा, ठीक है, ध्यान रखना है आपने। तो ये महत्वपूर्ण ऐसे ही टॉपिक आपको मिलने वाले हैं जो उत्तराखंड कोर्स हमारा शुरू होने वाला है इकतीस जुलाई से। देखिए यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ, चैनल पे भी मैं दे रहा हूँ, वहाँ पे एक कंप्लीट कोर्स एक साथ मिलेगा, बस इतना ही अंतर है। तो ये हो गया यहाँ पे स्वामी जी का चैप्टर खत्म। अब जो की पॉइंट निकलते हैं उनको देखते हैं, ठीक है। तो स्वामी विवेकानंद जी की कुमाऊं यात्रा की बात हो रही है तो थोड़े फैक्ट उनके बारे में जानना भी जरूरी है। स्वामी विवेकानंद जी का जन्म कब हुआ था? तो 12 जनवरी अठारह सौ तिरसठ को इनका जन्म हुआ था कोलकाता में, ठीक है। और इनके बचपन का नाम था नरेंद्र नाथ दत्त। इनके गुरुजी थे स्वामी रामकृष्ण परमहंस, ठीक है। इन्हीं के नाम पर रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी विवेकानंद जी ने एक मई अठारह सौ सत्तानवे को। दर्शन की बात करें तो किस दर्शन से थे या किस कौन सा दर्शन प्रतिपादित किया, तो आधुनिक जो वेदांत है ये दर्शन माना जाता है, ठीक है। और इसी के साथ साथ देखिए स्वामी विवेकानंद जी का जो जन्म है बारह जनवरी, इसको हम एक दिवस के रूप में मनाते हैं बारह जनवरी। तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे बारह जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद जी की जयंती पे या जन्म वर्ष पे या जन्म दिवस पर, ठीक है। तो आप कमेंट कीजिएगा। तो स्वामी जी से जुड़े महत्वपूर्ण फैक्ट तो हमने जान लिए। अब जो ये टॉपिक हमारा यहाँ पे संपन्न हुआ इससे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट देखते हैं, ठीक है। तो नैनीताल में सत्य धर्म प्रकाशनी सभा की स्थापना कब हुई थी? तो ये 1874 में हुई थी। स्वामी विवेकानंद जी ने कितनी बार कुमाऊं यात्रा की? तो तीन बार की, ठीक है। सबसे पहले अठारह सौ नब्बे, दूसरी बार अठारह सौ सत्तानवे और तीसरी बार अठारह सौ अट्ठानवे, ठीक है। तो तीनों वर्ष आपको याद रखने हैं।
किस स्थान पर पीपल वृक्ष के नीचे स्वामी जी को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो ये प्लेस है काकड़ी घाट, ठीक है। वर्तमान में ये अल्मोड़ा क्षेत्र में आता है काकड़ी घाट। किस नदी के तट पर स्थित है काकड़ी घाट, क्वेश्चन बन सकता है, तो कोसी नदी के तट पर स्थित है काकड़ी घाट, ठीक है। चलिए अगला है, देखिए स्वामी जी का दूसरी बार कुमाऊं अल्मोड़ा यात्रा का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो पहली यात्रा मैं तो अपने आध्यात्म के लिए आए थे, वो दूसरी यात्रा का मुख्य उद्देश्य या पर्पस था दोस्तों अद्वैत आश्रम की स्थापना करना अल्मोड़ा में या उसके निकटवर्ती किसी स्पेशल एरिया में। स्वामी जी की एनी बेसेंट से मुलाकात कब हुई थी? तो 1898 में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? अल्मोड़ा में हुई थी। मायावती या अद्वैत आश्रम कहाँ पे स्थित है वर्तमान में? तो ये लोहाघाट में है दोस्तों, ठीक है, चंपावत जनपद में। स्वामी जी की पहली यात्रा में उनके सहयोगी कौन थे? तो मैं बता चुका हूँ उनके सहयोगी जो कि काठगोदाम से उनके साथ पैदल आए अल्मोड़ा तक, वो थे स्वामी अखंडानंद। टॉमसन हाउस व ओकली हाउस बंगले कहाँ स्थित थे? तो देखिए ये दोस्तों महत्वपूर्ण है, ऐसे फैक्ट वाले क्वेश्चन डायरेक्टली एग्जाम में पूछ लेता है यूके ट्रिपल एस, इसलिए मैंने आपको दिया है, ठीक है। तीसरी यात्रा जो स्वामी जी की हुई थी अल्मोड़ा की, उस समय स्वामी जी के साथ जो दल बल आया था उनकी रहने की व्यवस्था अल्मोड़ा के टॉमसन हाउस तथा ओकली हाउस नामक बंगलों में की गई थी, ठीक है। तो ये बंगले कहाँ पे थे? अल्मोड़ा में। प्रबुद्ध भारत का प्रकाशन अल्मोड़ा से कब हुआ था? तो पहले मद्रास से छपता था दोस्तों ये। अठारह सौ अट्ठानवे में स्वामी जी ने डिसाइड किया कि अब यहीं से छापेंगे इसको। अठारह सौ अट्ठानवे में शुरुआत तो अल्मोड़ा से होती है, लेकिन निन्यानवे में फिर ये पत्र मायावती आश्रम चंपावत लोहाघाट से छपने लगता है, ठीक है। रामकृष्ण कुटीर की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी तुरीयानंद ने की थी। कब की थी? 1916 में। कहाँ पे है ये? अल्मोड़ा में है। अल्मोड़ा से पूर्व प्रबुद्ध भारत का प्रकाशन स्थल था, तो देखिए महत्वपूर्ण पॉइंट है, ठीक है। मद्रास, तो मद्रास से होता था। मद्रास वर्तमान समझते हैं ना, मद्रास कौन सा एरिया? तमिलनाडु का जो एरिया मद्रास, चेन्नई वाला, ठीक है। स्वामी जी को कुमाऊं प्रदेश में सर्वाधिक पसंद स्थल कौन सा था? तो ये था अल्मोड़ा, ठीक है, इसलिए अल्मोड़ा ही आते थे वो। विवेकानंद प्रयोगशाला राज्य में कहाँ स्थित है? जैसा कि मैंने अभी आपसे बात की, रामकृष्ण कुटीर जो है स्वामी तुरीयानंद द्वारा स्थापित, इसी के थोड़ा निकट स्थित है स्वामी विवेकानंद प्रयोगशाला, ठीक है, जहाँ पर वनस्पति एवं कृषि विज्ञान का अन्वेषण किया जाता है दोस्तों, ये भी अल्मोड़ा में स्थित है। तो ये था कुछ महत्वपूर्ण की पॉइंट। इसके साथ साथ देखिए स्वामी विवेकानंद जी का एक महत्वपूर्ण कोट है दोस्तों, जो आज भी पूरी युवा जनता फॉलो करते हैं, बहुत से लोग फॉलो करते हैं और ज़रूरी भी है हम सभी लोगों के लिए, उठो जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। ये लाइन आज भी हर जगह यूज की जाती है, स्वामी विवेकानंद जी ने दी थी और एक निश्चित सत्य इस, इसके अंदर छुपा है दोस्तों, ठीक है। जैसा कि मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, चलते ही रहना है, चलते ही नहीं, रुक गए तो फुल स्टॉप हो गया, फिर से शुरू करना पड़ेगा, इसलिए चलते ही रहना है, चलते ही रहना है, ठीक है। एक नौकरी मिल जाए ग्रुप सी की तो ये नहीं कि बैठ गए वहाँ पे, चलते ही रहना, कुछ और करना है, पढ़ने वाली बात ही नहीं कर रहा मैं, आप ग्रुप बी निकालो या ग्रुप ए, अन्य क्रिएटिविटी करते रहने लाइफ में, एक जगह पे आपको रुकना नहीं है, ठीक है। लाइफ का मतलब रुकना नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ पे भी बोली गई है, उठो जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए दोस्तों। यही अभी कंडीशन है, खूब मेहनत करनी है, खूब पढ़ाई करनी है जब तक आपको नौकरी ना मिल जाए। नौकरी पाने के लिए ही आप इतनी जद्दोजहद कर रहे हैं, इतनी मेहनत कर रहे हैं और लगातार अगर बने रहे तो आपकी सफलता में निश्चित ही आपका ही पूरा योगदान होगा दोस्तों, आपकी मेहनत का योगदान होगा, ठीक है। और दोस्तों एक महत्वपूर्ण की पॉइंट और है, देखिए स्वामी जी के भाषणों का संकलन है एक पुस्तक में, ठीक है। ये स्वामी जी ने अठारह सौ सत्तानवे में लिखी थी, 1897 में। इस पुस्तक का टाइटल है lectures from Colombo to Almora, क्योंकि इसमें अल्मोड़ा शब्द है इस बुक में, तो महत्वपूर्ण हो जाती है उत्तराखंड के एग्जाम्स के लिए भी। Lectures from Colombo to Almora पुस्तक का राइटर कौन है? तो ये स्वामी विवेकानंद है। किस वर्ष प्रकाशित हुई थी? तो 1897 में प्रकाशित हुई थी, ठीक है। तो दोस्तों ये थी स्वामी विवेकानंद जी की कुमाऊं यात्रा और उससे जुड़े महत्वपूर्ण की पॉइंट्स। आई होप आपको टॉपिक पसंद आया होगा। इसी तरह के टॉपिक देखिए जो परीक्षा वाली बुक्स में नहीं दिए गए हैं, वो हम ऑनलाइन कोर्स में शुरू कर रहे हैं। इकतीस जुलाई से जो मेरा ऑनलाइन कोर्स है, काफ़ी लोग बोलते हैं कि ऑनलाइन कोर्स मटेरियल पूरा मैंने चैनल पे भी दिया है, फ्री है, सब फ्री है। Unacademy पर फ्री देखिए आप, चंद वंश का इतिहास, पंवार वंश का इतिहास, गोरखा शासन, अन्य इतिहास की वीडियो सभी है वहाँ पे। लेकिन ये स्पेशल लोग खुद डिमांडिंग है, ये काफ़ी लोग बोले पैसे के लिए कर रहे हैं। अब यार पैसे के लिए नहीं करता मैं, ठीक है। मैं अपनी लाइफ में खुश हूँ, मैं जितना कमाता हूँ मेरे लिए इनफ है, ठीक है। मैं उसमें बहुत ज़्यादा खुश हूँ और मेरा सेवा भाव, मैं ज्ञान से ही सेवा कर सकता हूँ, क्योंकि फाइनेंशियली मैं भी वीक हूँ, मैं ऐसे कोई हेल्प नहीं कर सकता किसी की, इसलिए मैं ज्ञान देकर लोगों की हेल्प करता हूँ ताकि कुछ मैं कर पाऊँ, समाज में एक योगदान अपना दे पाऊँ। तो यहाँ पर जो उत्तराखंड इतिहास एवं उत्तराखंड स्टैटिक जीके का हमारा ऑनलाइन कोर्स शुरू हो रहा है दोस्तों, इसमें जो विषय सूची आप देख सकते हैं, इसमें आपको उत्तराखंड का जो प्रागैतिहासिक जो ऐतिहासिक इतिहास है, चंदवंश है, परमार वंश है, पूरा यहाँ पर डेमो है, ये आप देख सकते हैं, इतने टॉपिक उसमें मिलेंगे। उसी के साथ साथ देखिए उत्तराखंड का जो स्टैटिक जीके है और जो हमारे उत्तराखंड के स्वतंत्रता आंदोलन में भूमिका रही, उत्तराखंड पृथक राज्य निर्माण आंदोलन जो हुआ, ठीक है, इसके साथ साथ जो ये ऐसे ही स्टैटिक टॉपिक हैं जैसे स्वामी जी की कुमाऊं यात्रा, गांधी जी की कुमाऊं यात्रा, अन्य जो महत्वपूर्ण पॉइंट हैं वो हम डिस्कस करेंगे उस कोर्स के अंतर्गत। उस कोर्स में आपको क्या मिलेगा, डेली एक वीडियो लेक्चर मिलेगा मंडे टू फ्राइडे। बाकी सभी चीज़ें आपको बताई गई हैं। देखिए सोमवार से शुक्रवार विषय सूची के साथ ही मिलेगा, ये मिलेगा, सभी चीज़ें आप देख सकते हैं, ठीक है। कोर्स प्रारंभ कब से होगा, इकतीस जुलाई से होगा, ठीक है। कोर्स किन किन परीक्षा के लिए उपयोगी है, UK triple S C, general paper, group C सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। लाइक कनिष्ठ सहायक जितने भी अभी फॉर्म आए हैं आपका, सिपाही, प्रवर्तन सिपाही, ग्राम विकास अधिकारी, उत्तराखंड पुलिस का फॉर्म आता है, सभी भर्ती परीक्षाओं के लिए, lower PCS pre, upper PCS pre, इन सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। और ज़्यादा जानकारी लेनी है तो यहाँ पे आप नंबर वगैरह देख सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, या आप ईमेल कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब बाकी देखिए ग्रुप की जो शुरुआत होगी इकतीस जुलाई से होगी, लेकिन ग्रुप में जुड़ने की लास्ट डेट है पच्चीस जुलाई। उसके बाद हम किसी को ऐड नहीं करेंगे। जितने लोगों को अगर चाहते हैं कि सभी चीज़ें मैंने पहले ही से फ्री दी है, लेकिन उसके बाद भी ज़्यादा एक प्रॉपर गाइडेंस हो, उत्तराखंड इतिहास कंप्लीट ढंग से बिल्कुल सीक्वेंस में, ठीक है, चैप्टर वाइज कंप्लीट करना है।
आपको वीडियो लेक्चर मिलेंगे, आपको पीडीएफ भी मिलेंगे, ठीक है। आप अपने नोट खुद प्रिपेयर कर सकते हैं वीडियो लेक्चर से। तो उन लोगों का वेलकम है। जो लोग देखिए अफोर्ड नहीं कर सकते, जो लोग मेरे को क्रिटिसाइज़ करते हैं, उन लोगों के लिए बोलूँगा आपको चैनल पे मैंने सब चीज़ फ्री दिया है, Unacademy पर सब चीज़ फ्री है, आगे भी सब चीज़ देते रहूँगा, नो प्रॉब्लम। जिसको जुड़ना है वो इंटरेस्टेड और मेहनती, जैसा कि मैं बता चुका हूँ, केवल जो डेडिकेटेड स्टूडेंट हैं वही जुड़े हैं इसको, इस कोर्स से। कोर्स में जितना मैंने बोला उससे ज़्यादा ही मिलेगा। स्टैटिक जीके में आप देखेंगे एक से एक टॉपिक मिलेंगे उत्तराखंड के आपको, ठीक है। तो जितना बोला गया उससे ज़्यादा ही मिलेगा। शनिवार को आपको रोज़ फुल प्रैक्टिस सेट UK group, UK triple S group C का, ठीक है, बीस की हिंदी, चालीस का जीके रीजनिंग और चालीस का UttarakhandGk जो पूछा जाता है उस पैटर्न पे। और बाकी जो कोई डाउट क्वेरी होती है तो आप मैसेज कर सकते हैं, लेकिन याद रखें पच्चीस जुलाई के बाद किसी को ऐड नहीं किया जाएगा। कोशिश करें कि बीस जुलाई तक ही ऐड हो जाएं सब लोग, फिर मुश्किल है, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा बर्डन मैं लूँगा नहीं। और मेरे को अच्छे लोग चाहिए, कम लोग चाहिए, जो हार्ड वर्किंग हार्ड हैं और जो सिलेक्शन लेने के लिए काफ़ी आतुर हैं, जिनके अंदर कुछ है, जोश है, ज्वालामुखी है, जो फटना चाहता है सफलता के रूप में, तो वो लोग बस, ठीक है। बाकी इन नंबरों पे आप संपर्क कर सकते हैं और मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट टॉपिक में। अपना ध्यान रखें। Thank you for watching guys. जय हिंद, जय उत्तराखंड।